जय श्री कृष्णा। मैं astro trishla आज आपके सामने एक बहुत प्यारा सा टॉपिक लेकर आई हूँ। बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि किसी का दिल जीतना हो तो उसका रास्ता पेट से होकर जाता है। जी हाँ, खाना खाना अच्छा बना हो और उससे भी ज़्यादा उसकी प्रेजेंटेशन अच्छी हो तो सामने वाला वैसे ही आपके ऊपर मोहित हो जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं इस खाने का आपके ग्रहों के साथ एक बहुत मजबूत रिश्ता है। आप सोचेंगे मैं कैसी अजीब सी बात कर रही हूँ, पर यह सत्य है। हर खाने की चीज़ आपके हर एक ग्रह से जुड़ी होती है। एक पति पत्नी के बीच में रिश्ते को मजबूत करने के लिए हम शुक्र ग्रह को बलि करने का या उसे उसके अंदर हम एनर्जीज देने का काम करते हैं। उसके लिए सबसे आसान तरीका क्या है? अगर आपके हस्बैंड की कुंडली के अंदर शुक्र कमज़ोर है या आपकी कुंडली के अंदर शुक्र कमज़ोर है, नेगेटिव इम्पैक्ट्स क्या देगा वो आपको? स्किन प्रॉब्लम देगा, फोड़े फुंसियाँ देगा, चाम खत्म कर देगा, आकर्षण खत्म कर देगा, आप दोनों के रिश्ते में प्रेम खत्म कर देगा, आप दोनों के रिश्ते के अंदर किसी और के आने के लिए रास्ते बना देगा। लेकिन इन चीज़ों को हम खाने से कंट्रोल कर सकते हैं। सुनने में बहुत अजीब है, पर कर सकते हैं। कैसे बताती हूँ। शुक्र अगर कमज़ोर है तो आप कभी भी गुड़ मत खाइए। आपका या आपके हस्बैंड का अगर शुक्र कमज़ोर है तो आप गुड़ मत खाइए। अगर आपके या आपके हस्बैंड के बीच में कलह होता है, लड़ाइयाँ होती हैं, अगर आप दोनों के बीच में परस्पर प्यार नहीं है, गुस्से में वो कुछ भी बोल जाते हैं आपको, किसी भी तरह का कोई भी बात पर अगर वो आपसे उखड़ जाते हैं, तो इसका कहीं ना कहीं कारण राहु और मंगल भी होता है। वाणी से कुछ भी निकाल देना, क्रोध आ जाना, हाइपर हो जाना, झिंझलाना, चीज़ें उठा के फेंकना, ये सब किसका कारण है? कहीं ना कहीं मंगल और राहु प्रभावित होते हैं या पीड़ित होते हैं, तभी ये आपके साथ में इस तरह की घटनाएं घटवाते हैं। उसके लिए क्या करना चाहिए?
अगर आपकी कुंडली के अंदर मंगल के कारण दिक्कत आ रही है आपके वैवाहिक जीवन में, तो आपको पालक ज़रूर खानी चाहिए। आप जितना ज़्यादा दिन में एक बार अपने खाने में पालक ज़रूर खाइए, मंगल स्ट्रांग होगा। देखिए, ग्रह खराब है या ग्रह पीड़ित है या ग्रह से बाधा हो रही है, इन सब चीज़ों में बहुत अंतर है। ये सब चीज़ें तो जानने के लिए आपको किसी अच्छे astrologer के साथ बैठना पड़ेगा, तभी समझ पाएंगे। परंतु इन चीज़ों का हमारे जीवन पे इम्पैक्ट कैसे आ रहा है, ये हम डेली डेली रूटीन लाइफ में हम कैसे जानेंगे? यही छोटे-छोटे सिम्टम्स हैं, टेस्ट हैं, जिनसे आप ये जानते हो कि आपका कौन सा ग्रह आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रभावित कर रहा है। जैसे अगर मैं बात करूं कि अगर आपका मंगल खराब है तो आपके हस्बैंड का और आपके बीच में कितना भी प्यार हो, लेकिन आपको उनको देखकर या उन्हें आपको देखकर गुस्सा आएगा ही आएगा। आपके घर के, आपके घर के वास्तु के अंदर अगर राहु का प्रभाव आ रहा है तो बेवजह आपके घर में कलेश होंगे ही होंगे, चाहे वो आप लोगों के बीच हो या कोई बाहर का आकर कर दे। इन सबसे बचने के लिए क्या करना चाहिए? अगर आपके घर में निरंतर बेवजह कलेश हो रहे हैं तो आपको कभी भी अपने घर के अंदर सिगड़ी या तंदूर या आजकल वो इलेक्ट्रॉनिक तंदूर आता है, वो नहीं रखना चाहिए। इससे आपके घर में कलेश और बढ़ेंगे, मंगल राहु और ज़्यादा इफेक्टिव होंगे। अगर आपके घर के अंदर बच्चे बहुत चंचल हैं, उनमें चंचलता बहुत ज़्यादा है, कंसंट्रेशन नहीं है बच्चों में, तो क्या करेंगे? कोशिश करिए कि आपका बच्चा दिन में एक बार कम से कम पानी के अंदर थोड़ा सा चीनी डालकर पिए, या मीठा पानी जिसे बोलते हैं वो पिए, उसकी चंचलता कम होगी, कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगा। अगर आपके घर में, आपके घर के सदस्यों में आपस में मनमुटाव रहता है, एक दूसरे की बातें नहीं मानते हैं, एक दूसरे को देखकर ही राजी नहीं है, प्यार बहुत है हम में, लेकिन हम एक दूसरे के साथ एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं, क्या करें? बहुत छोटा सा उपाय है। अपने घर के रसोई घर में या डाइनिंग टेबल पे एक कांच की शीशी के अंदर सात तरह के धान भर के रख दीजिए। दिन कौन सा होगा? सोमवार को रख दीजिए या बुधवार को रख दीजिए।
ये बहुत छोटे छोटे टिप्स हैं जिनको अगर आप अपने जीवन में रेगुलर रूप से करते हैं तो ये आपको असर करेंगे ही करेंगे। हम ग्रहों से लड़ने की कोशिश करते हैं, ग्रह लड़ने की चीज़ें नहीं हैं। ग्रहों को समझना पड़ता है वो हमसे क्या चाहते हैं। बड़े बुजुर्ग अगर हमसे ये चाहते हैं कि बेटा आप ऐसा मत करिए, तो हम ये सोचते हैं कि वो हमें रोक रहे हैं, वो हमें टोक रहे हैं। नहीं, कोई ग्रह कभी भी आपके लिए गलत नहीं करता। केवल उन ग्रहों को आपको अपने हिसाब से समझना पड़ेगा और वो आपसे क्या चाह रहे हैं वो उनको आपको देना पड़ेगा, तभी उनकी एनर्जीज आपकी बॉडी के अंदर रोटेट कर पाएंगी और आप हर तरीके से अपने जीवन को सुख, समृद्धि, वैभव दे पाएंगे ना। ये बहुत छोटे छोटे टिप्स हैं मेरे, करके देखिए। मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि अगर आप ये सब चीज़ें अपने जीवन में लागू करते हैं करते हैं तो आपको इसका इफ़ेक्ट ज़रूर आएगा। इफ़ेक्ट आए तो मुझे ज़रूर इनबॉक्स में मैसेज कीजिएगा। अधिक जानकारी के लिए इन नंबर्स पे कॉल्स कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, फिर आऊँगी आपके सामने एक बहुत प्यारा सा टॉपिक लेकर। आज के लिए आप सबकी सुख समृद्धि की दुआ करती हूँ ठाकुर जी से और इजाज़त चाहती हूँ। जय श्री कृष्ण।